और इस चीज के बाद ना जब मैं रिवाइव हो रहा था, मैं अपने आप के चांटे पेल रहा था कि क्यों ऐसी गलती क्यों की मैंने, ये जानते हुए भी किया। तो भाई लोग कैसे हो? तो यार welcome the back back the welcome और स्वागत है आपका एक ब्रांड न्यू गलत सीन से भरे पड़े PUBG दो मोबाइल गेम प्ले वीडियो में। और यार यहाँ पे एक इतना खतरनाक क्लच भी है, मतलब यार बिल्कुल मजा टाइप आ जाएगा। मतलब थोड़ा सा दिमाग लगा लिया था मैंने उस क्लच में, तो हाँ वन we four बढ़िया तरीके से हो गया। और इस मैच में आपको पता चलेगा कि क्यों क्यों AWM से पंगे नहीं लेने चाहिए, नहीं तो हमेशा गलत सीन होंगे। ठीक है, आप किसी भी गन से पंगा लो, एक टाइम के लिए आप ग्रोजा से भी पंगा ले सकते हो, लेकिन यार AWM मतलब यार मजाक नहीं चल रहा है यहाँ पे। खैर फिलहाल मैं जोर जा रखा हूं और यहाँ पे बंदे हैं आगे,
एक और डाउन है।
और वो बंदा ना अब यहाँ पे पूरा स्कोप खोल के बैठ जाता है। अब यहाँ पे ये तीन भाई मिलके एक बोट को पेलते हैं, है ना, और उस बोट को वो पिंक कपड़ों वाला भाई लूट रहा होता है। तो मैं बोलता हूँ भैया यहाँ पे ऊपर में बंदा लूट रहा है, इसकी पेटी बनाओ सबसे पहले। उसके बाद एक पीछे कंटेनर के ऊपर से बंदा आता है और वो पूरी चौड़ में अपना स्कोप खोल देता है मेरे पे। तो मैं धैड़ पैड छोटा सा पीक करता हूँ और टोमी गन से भाई को नॉक कर देता हूँ। खैर यहाँ पे तीन बंदे तो ठिली चुके हैं, अब आगे जा रहा हूँ क्योंकि एक और बंदा बाकी है और ये गलत सीन कर देगा।
लेफ्ट।
और देखो मैं उसे काफी डैमेज दे चुका हूं, तो मैं बोलता हूं ठीक है यार इतना डैमेज दे दिया आप, वैसे भी हीलिंग नहीं होगी भाई पे, स्टार्ट है गेम का, तो इस पे अंधा रस करते हैं और ये बेवकूफी होती है। और यही होता है जब आप बिना मतलब के चौड़ में आते हो और अंधा रस करते हो, है ना। मैंने बोला यार एक दो गोली मारनी होगी, हलवे की तरह पेलूंगा इसे, इसे अंधा रस करो इस बंदे पे, ठीक है। और इस बंदे पे भैया मेरे ख्याल से एक एम या बैरल कुछ पड़ी होती है भाई, सीधा निकलता है और मेरी पेटी बनते बनते बचती है। खैर टेंशन नहीं है यार, क्योंकि एक और स्क्वाड आ रही है और उसे दस एचपी में पेलेंगे।
पेन किलर खा ले।
अब इस टीम के मैं दो बंदे तो निपटा देता हूं, है ना, एक नॉक पड़ा होगा कहीं कोने में जाके, लेकिन इस बार मैं वो रिस्क नहीं लूंगा, है ना। पिछली बार क्या किया था भैया, अंधा रस किया तो ठिल गया था। तो यहाँ पे मैं इस बंदे की पेटी लूटता हूँ भाई पे, वो वाली हील होती है जो सौ प्रतिशत करती है आपकी हेल्थ को। तो हाँ यार वो धैड़ पैड लगा लेता हूँ मैं, और देखो अब तो हेल्थ भी फुल हो गई है, तो हाँ आगे रस करने के लिए भगते हम लोग।
और हमारे इस आखिरी बंदे पे भी एक एम पड़ी होती है ना भाई। मुझे लग रहा था वहीं आगे टीपीपी ले रहा होगा, लेकिन यार बंदा पूरा राइट में आ चुका था। खैर जल्दी से मैं गोली पेलता हूं और भाई ठिल जाते हैं बिल्कुल ही। और इसी के साथ मेरे ख्याल से जॉर्ज भी खाली हो चुका है। खैर उसके बाद जितनी भी पेटियां यहाँ पे पड़ी होती है उन्हें बिल्कुल भुक्के नंगों की तरह लूटा जाता है। और कहाँ जाना होता है यार आपको भी पता है, रोजॉक की पहाड़ी पे। तो मैं गाड़ी उठाता हूँ, रोजॉक की पहाड़ी पे दे पटकता हूँ, क्योंकि यार जब भी आपको किल कुल चाहिए होती है ना तो यहाँ पे आना पड़ता है और लगभग हर बार किल मिल ही जाती है। तो इस बार भी ऐसी कुछ होगा।
हाँ ओपन में देखा था मैंने।
अब देखो ये जो एम सोलह चला रहा है ना बंदा, ये बहुत खतरनाक है। मतलब भाई ने सिर्फ एक बार दबाया फायर का बटन और देखो हेल्थ की ऐसी तैसी कर दी, है ना। सोचो वो दो बार दबाता तो शायद मैं सीधा वहीं पे ठिल जाता। खैर जो भी हो मैं भग के पीछे आ जाता हूँ, है ना भाई, ज्यादा फायरिंग नहीं कर पाते मेरे पे। तो उसके बाद मैं हील हुल करता हूँ और एक नीचे बंदे को नॉक किया था। ये लोग पता नहीं क्या ही कर रहे थे। मतलब होता है ना यार, जब आप एक जगह पूरी लूट लेते हो, अपने दोस्तों से पूछते हो कि भाई तेरे पे कौन सी गन है, मेरे को ये वाली गन ला के दे। तो मेरे ख्याल से यहाँ पे भी वही चल रहा था भैया, ड्रिंक ड्रुंक इधर उधर कर रहे थे ये। उतने में मैं पीछे से एम फोर चिपका देता हूँ। खैर वहां पे काफी देर रुकता हूँ मैं, लेकिन ना एम सोलह वाला दिखता है ना ये बंदे दिखते, तो मैं बहुत पास आ जाता हूँ इनके। और यहाँ दीवार पे ठीपी भी वगैरह लेने लगता हूँ, कूदने लगता हूँ, बस इस आस में कि यार बंदे दिख जाएं। तो देखो अभी तक जहां तक मुझे पता है तीन बंदे हैं यहाँ पे, लेकिन नहीं यार पूरी स्क्वाड बैठी पड़ी होती है और बहुत खतरनाक जगह पे बैठी पड़ी होती है। तो हाँ इनको जैसे तैसे करके पेलेंगे। फिलहाल मैं ठीपी भी ले रहा होता हूँ और फिर से ये होता है। और यहाँ पे एक बार फिर से मुझे वो एम सोलह वाला बंदा मारता है, है ना। और इस बार भी भाई एक ही बार फायर का बटन दबाते हैं। मतलब यार इस टाइम मुझे लग रहा था कि यार वो मुझे बिल्कुल मजाक में मार रहा है, हलवे की तरह। मतलब एक बार फायर दबा रहा है, मैं कवर में जा रहा हूँ, हील कर रहा हूँ, वो फिर से एक बार फायर दबा रहा है, यार पूरे मस्ती लेके खेल रहा है बंदा। तो यहाँ पे मैं बोलता हूँ यार ऐसे तो काम नहीं चलेगा, तमीज से खेलना पड़ेगा। तो अब देखो मैं बहुत रुक चुका हूँ, मैं बोलता हूँ ऐसी तैसी आगे रस करना ही पड़ेगा। और एम सोलह वाला बंदा भी दिख जाता है मुझे। तो हमारे एम सोलह वाले भाई उस छोटे से घर पे बैठे होते हैं और यार मेरे ख्याल से उस चीज को घर बोलना गलत रहेगा। और यहां पे मैं सारी कोशिशें कर लेता हूं एक बंदा नॉक करने की, लेकिन कद्दू कोई नॉक नहीं होता। खैर अब तो स्मोक फेंक ही दिया है, तो यार चाहे कुछ भी हो, चाहे अपनी पेटी बने, रस तो करना ही होगा। तो मैं होलो लगाता हूं अपनी एम फोर में और आगे भगता हूं।
और ये जो मैं बच रखा हूं ना, मुझे कहीं से भी नहीं लग रहा था मैं बच पाऊंगा। मतलब उस सैक के पीछे एक बंदा कैंप डाल के बैठा होता है, ठीक है, कब से है वो वहां पे, वो शायद उसी को पता होगा। खैर ऊपर एक और बंदा है छत पे, तो यार उसे पकड़ने भी निकल पड़ते हम। और अब बस एक ही बंदा बचा है, हाँ वही बंदा जो तब से मेरे को मजाक बना के पेल रहा है। लेकिन यार भाई ने जितने मजे लेने थे वो खत्म हो चुके थे और भाई भग के आ रहे थे अपने टीममेट को बचाने, है ना। और देखो यार अपना बदला तो लेना ही था, तो भाई की रास्ते पे ही पेटी बना दी। मतलब सही है यार, पहले पता नहीं कहां पे बैठा था ये बंदा, रोजॉक की पहाड़ी में पेला मुझे, उसके बाद फ्लैंक करके रोड के उस पार बैठा था ये बंदा और वहां से भी भाई ने मुझे पेला। लेकिन आखिरकार बंदे की पेटी बन गई और यहाँ टोटल चार बंदे बैठे होते हैं और यार जैसे तैसे करके इनकी पेटियां बनाता हूँ। तो हाँ यार उसके बाद जोन बनता है मिलिट्री रेरी के साइड, है ना। प्लेन पाथ पता नहीं कैसा था, लेकिन अब देखो जोन उधर बन चुका है, तो हम दैड पैड ब्रिज पे आ जाते हैं ये देखने कि सीन क्या चल रहा है। और खासकर यहाँ पे एक डिरॉप भी हुआ होता है, तो देखो पानी में है, मैं बहुत ढीठ हूँ लेकिन मुझे पता है यार पानी में जाऊंगा तो सीधा पेटी बनेगी, खासकर तब जब वहां पे डिरॉप गिरा हो। लेकिन यार मेरे अलावा और भी बंदे होते हैं इस मैच में और कई ज्यादा ढीठ होते हैं वो लोग। और ये लोग पूरी चौड़ में गाड़ी लेके आते हैं, गाड़ी को नीचे रोकते हैं और तैयार हो जाते हैं तैरने के लिए, है ना। लेकिन यहाँ पे मैं बैठा होता हूँ, मैं भी डिरॉप की तरफ आया होता हूँ। मैं देखता हूँ भैया गाड़ी रुकी है, दो की पेटी बनाई, लेकिन सीन क्या होता है, इन पे दो गाड़ी होती है असल में, है ना। एक गाड़ी पहले से नीचे पड़ी होती है, तो वो लोग गाड़ी लेके लेफ्ट वाले घरों में भग रहे हैं। करना क्या था यार, दो बंदों की पेटी बन गई, दो ही बंदे बाकी हैं, तो हाँ उनका भी पीछा करके पेला जाएगा। तो मैं देखता हूँ ये लोग यहीं पे रुक रखे हैं, मैं भी अपनी गाड़ी मोड़ता हूं और दे ठोकता हूं इस घर पे और एक्शन चालू हो जाता है।
अब मेरे दिमाग में ना बस एक ही चीज चल रही है, वो है इस बॉट का क्या होगा। क्या मैं इस बॉट को पेलूंगा और ये बंदा मुझे पेल देगा, या ये बंदा बॉट को पेल देगा, फिर यार मैं बॉट का बदला लूंगा। और ये होता है। और यहाँ पे मुझे बहुत गुस्सा आ रहा होता है अपने पे, है ना। मतलब यार मेरी आंखों के सामने एक बेचारे बॉट की पेटी बनाई गई, अत्याचार हुआ बॉट पे, तो यार बदला तो लेना ही पड़ेगा। तो बदले की आग में मैं यहाँ आ जाता हूँ।
बाहर से पकड़ते हैं।
और ये भाई जिस डीपी से उस बेचारे बॉट की पेटी बनाते हैं, उसी डीपी को पकड़ के यार मेरी पेटी भी बनाने के लिए घुस जाते हैं अंदर, है ना। लेकिन यार एकेएम वर्सेस डीपी, यार देखो एकेएम पेल जाएगी यार, काफी बढ़िया है एकेएम, डीपी बहुत बढ़िया है अगर आप लॉन्ग रेंज चला रहे हो, है ना। आजकल तो यार वो भी नहीं चल रही है मेरे से, पता नहीं क्यों, नए अपडेट में कुछ सीन हुआ डीपी के साथ। खैर जो भी हो, यहाँ पे इनको पेलता हूं मैं और आगे की तरफ बढ़ता हूं। जोन काफी हो चुका है, ब्रिज कैंप का सपना अपना वहीं पे टूट जाता है, क्योंकि यार यहाँ पे लड़ने आया था और यहाँ पे काफी टाइम बीत जाता है। तो मैं जा रहा होता हूँ, यहाँ पे आगे दो तीन घर पड़े होते हैं, तो पहाड़ पे रुकूंगा और देखूंगा कि यार घर पे कोई है कि नहीं। तो यहाँ पे मैं रोकता हूँ सीधा और मुझे बंदे भगते हुए दिखते हैं रोड पार करते हुए, तो मैं स्प्रे देने की कोशिश करता हूँ इन्हें। अब यहाँ पे टोटल दो बंदे रोड पार करते हैं, है ना। पहला बंदा यार दरवाजे पे घुसता है, तो मैं बोलता हूँ ठीक है यार ये तो घुस गया, लेकिन दूसरा बंदा जैसे ही दरवाजे के पास आएगा उसकी मैं वहीं पे पेटी खड़ी कर दूंगा, पेटी गिरा दूंगा, है ना। लेकिन यार वो बंदा अलग लेवल पे होता है, मेरे ख्याल से वो समझ गया था कि यार मैं यहाँ पे बैठा हूं तो भाई दरवाजे पे नहीं आते, भाई छलांग लगाते हैं और दीवार को फांद लेते हैं बिल्कुल ही। तो देखो इन्हें वैसे भी पता चल गया था कि यार मैं उस पहाड़ी के ऊपर बैठा हूं, तो मैं धड़ पेड़ गाड़ी लेके यहाँ पे आता हूँ और यहाँ पे आपको पबजी के नशे देखने को मिलेंगे। देखो यार मतलब क्या ही बोलूं मैं।
कूदा है नीचे रोड रोड पे एक और आया।
तो यहाँ पे देखते हैं कि हुआ क्या। बंदे ने छलांग लगाई, मैंने गोलियां पेली, बहुत डैमेज दिया, अंधा डैमेज दिया, और उसके बाद बंदा अचानक से गायब। ठीक है, अब देखो अगर मैं नशे नहीं करके भी खेल रहा हूं ना ये गेम को, तो भी यार अपने आप पे शक होने लगता है कि यार कहीं मैं सस्ते नशे में तो नहीं हूं, क्योंकि मतलब यार बंदा स्क्रीन से गायब हो गया, क्या ही बोल सकते हैं। मतलब ठीक है यार ये तो छोटी बात है, क्योंकि इस गेम में तो कवर के पीछे नॉक हो जाते हैं, घर के अंदर नॉक हो जाते हैं, तो यार ये तो फिर भी बंदा गायब हुआ है, कोई बड़ी बात नहीं है, डेली का ये चलता है इतना। खैर जो भी हो, वो बंदा इस बार गाड़ी लेने भगता है और इस बार भी तुम्हारा भाई उसे दबा के डैमेज देता है, लेकिन यार इस बार भी वो बंदा बच के निकल लेता है। मतलब किस्मत बहुत तगड़ी चल रही है भाई की।
हाँ गाड़ी लेके जा
और ये चीज देखने के बाद मैं बोलता हूँ यार मेरे से नहीं हो पाएगा, ठीक है। वहाँ पे पीछे था मैं पहाड़ के, दूसरी पहाड़ी पे था, वहाँ से स्प्रे दिया, कोई नहीं टिला। यहाँ पे आया, दो बार स्प्रे दिया, भाई बंदे गायब हो जा रहे हैं, बंदे गाड़ी से बच जा रहे हैं। अब क्या ही कर सकते हैं, पास घुस के पिलना पड़ेगा, है ना, क्योंकि यार पबजी मतलब चाहता नहीं है मैं दूर से एक भी बंदा ठिलाऊं, तो जितने भी क्लच करने पड़ेंगे यार घुस घुस के करने पड़ेंगे। तो यहाँ पे मैं गाड़ी लेता हूँ क्योंकि मुझे सौ प्रतिशत नहीं पता कि बंदे कितने उधर। यहाँ पे गाड़ी लाता हूँ, यहाँ पे रोकता हूँ, देखता हूँ कि क्या पता ये लोग पीक करें और क्या पता इस बार मैं गलती से किसी बंदे को नॉक कर दूँ। लेकिन यार नॉक कोई भी बंदा नहीं होता, तो मैं गाड़ी गुड़ी लेके इस पार आ जाता हूँ और अब अंदर घुस के ही मारना पड़ेगा। खैर इस घर पे घुसूँगा मैं पहले और ऊपर देखूँगा कोई कैंपिंग तो नहीं कर रहा है, क्योंकि भैया पूछो मत बंदे कहाँ कहाँ कैंप नहीं करते। खैर यहाँ पे मुझे पता चलता है कि यार यहाँ पे कोई नहीं है, लेकिन आगे वाले घर पे, और देखो बंदा कैसे बैठा होता है।
दिखा तुझे दिखा तुझे।
अब उस बंदे की बारी जो मेरे ख्याल से तीन चार बार बच चुका है मेरे सपने से, है ना, वो बंदा जो गायब हो जाता है, बिल्कुल गेम से ही गायब हो जाता है, उसकी पेटी बनाने की बारी आ चुकी है अब।
खत्म कर।
और भाई पे हेलमेट हुलमेट भी नहीं होता। अब देखो इस बंदे पे हेलमेट इसलिए नहीं होता क्योंकि यार आगे वाले घरों पे एक स्नाइपर बैठा होता है, उस भाई पे AWM होती है और हाँ उसी बंदे से बाद में पंगे होंगे, इसलिए यहाँ पे मैं बूस्ट बूस्ट करता हूँ। और अब जोन में जाना है तो यार ज़्यादा देर टाइम पास नहीं करेंगे, जोन में निकलेंगे सीधा, है ना, क्योंकि यार गलत सीन ऐसे ही हो रहे हैं भैया। स्कोप खोल रखा है बंदे पे छह एक्स, उसके बाद बंदे गायब हो रहे हैं, तो यार इस गेम में कुछ भी हो सकता है। और यार तैयार हो जाओ क्योंकि जो आने वाला क्लच है ना, बिल्कुल मजा टैप आ जाएगा अभी आपको, बिल्कुल मजा, ठीक है। चारों तरफ से घेरा होता है, कैंपिंग बिछाई होती है, गने बंदों पे भर भर के होती है, तुम्हारे भाई की गन रिलोड पे चली जाती है, उसके बाद भी तुम्हारा भाई यहाँ पे वन वी फोर कर देगा। तो हाँ यार इसी घर पे होगा। और अब मैं थोड़ी बकवास बंद करता हूँ, मजे लो यार इस क्लच के।
कैसे मारता है? हाँ। वो बाहर से आ रहा है। वॉल के पीछे है। वॉल के पीछे है यार नुबड़ा बाहर मत जाइए। वाह भाई।
और ओपी।
और भाई लोग यार, अगर आपने वीडियो पे अभी तक लाइक नहीं ठोका तो इस वन we four clutch के लिए यार लाइक ज़रूर पेल देना, है ना। यहाँ पे यार मुझे नहीं पता कैसे, लेकिन मैं थोड़ा दिमाग लगाता हूँ। हाँ, डेढ़ आईक्यू से ज़्यादा जाता नहीं मेरा गेम प्ले, लेकिन पता नहीं कैसे यहाँ पे थोड़ा ढाई आईक्यू गेम प्ले हो जाता है। मतलब देखो सीन क्या था, मेरा टीममेट नॉक हो चुका होता है, एक बंदे की मैं पहली पेटी बना देता हूँ जो यहाँ पे कैंप करके बैठा था, है ना, कोई दिक्कत नहीं है, उसकी पेटी बनाता हूँ, तीन बंदे बाकी होते हैं। तो देखो ये लोग खिड़की पे भी बैठे होते हैं और आगे दरवाजे से भी आ रहे होते हैं। तो करना क्या था यार, खिड़की से भी मुझे गोली पड़ती और दरवाजे से बंदा अंदर आ चुका था। तो मैं बोलता हूँ यार दोनों को एक टाइम पे तो पेल नहीं सकता मैं, है ना, मतलब यार दोनों तरफ कैसे फायरिंग करूं। तो मैं क्या करता हूं, खिड़की वाला बंदा मुझे ना पेल पाए बोल के मैं ड्रॉप शॉट पेलता हूं, है ना। तो मैं झुक जाता हूं और बंदे को जो खिड़की के बाहर खड़ा होता है उसे एंगल के नाम पे कद्दू कुछ नहीं मिलता। ऐसा करके मैं उस बंदे को पेलता हूं जो दरवाजे से आ रहा होता है, और उसके बाद मैं डीपी चलाना रोकता नहीं बिल्कुल भी। मैं बोलता हूं ऐसी तैसी भले डीपी रिलोड में जाए लेकिन गोली नहीं रोकूंगा। तो मैं क्या करता हूं, डीपी चलाते हुए पीछे मुड़ता हूं और खिड़की वाले बंदे पे सर पे एम करता हूं और भाई की पेटी बन जाती है, और इसी के साथ अपना ढाई आईक्यू क्लच हो जाता है।
क्या?
अब देखो मैं ना ये दो बार बोलूंगा, कभी भी, ठीक है, कभी भी सामने वाले बंदे पे AWM है और आप पे डीपी डूपी कोई भी गन हो यार, एम टू फोर हो, एक जगह से बार बार पीक नहीं करना कभी भी, ठीक है। मैं क्या सोच रहा हूं भैया, ये अपने हाथ में माथे में छपवा लूं ये, क्योंकि मुझे नहीं पता क्यों मैंने ऐसी बेवकूफी की, पता नहीं कौन से नशे में था मैं। देखो क्या सीन होते हैं। और इस चीज के बाद ना जब मैं रिवाइव हो रहा था, मैं अपने आप के चांटे पेल रहा था कि क्यों ऐसी गलती क्यों की मैंने, ये जानते हुए भी कि यार सामने वाले बंदे पे AWM है। और पता है सबसे बढ़िया बात क्या है, बंदे ने हेडशॉट भी नहीं मारा, नहीं भाई, भाई ने सिर्फ बॉडी शॉट पेला, क्योंकि यार वेस्ट उड़ चुकी थी, मैं बॉडी शॉट से भी नॉक हो गया।
नहीं भाई नहीं।
और तांबे पे सुहागा करने के लिए भाई पे ग्रोजा भी पड़ी होती है। हरा तो देखो, सबसे पहले इस वीडियो के बाद मैं जा रहा हूं अपने माथे पे छपवाऊंगा AWM वाले बंदे पे पीक मत दे सेम जगह से, ठीक है, वो भी तब जब तुम्हारी वेस्ट भी उड़ रखी है। एक टाइम के लिए अगर मेरी वेस्ट पूरी होती और 100% हेल्थ होती ना तो भी पीक करता चलता यार, मतलब अगर वो हेडशॉट पेलता तो ठीक था, नहीं पेलता तो मैं उसे पेल देता डीपी से, क्योंकि यार वेस्ट पे गोली खा के मैं नॉक नहीं होता। लेकिन यहाँ पे वेस्ट की भी ऐसी तैसी हो रखी थी, उसके बाद भी मैं पीक क्यों करता हूं मुझे नहीं पता। अब ये बेवकूफी देख के आपको यार मेरे पे बहुत गुस्सा आ रहा होगा, मेरे को बात मानो मेरे को हजार गुना ज्यादा आ रहा था अपने पे, ठीक है। मुझे अभी तक नहीं पता क्यों मैंने ऐसी हरकत की, मैं समझ ही नहीं पा रहा हूं। खैर जो भी हो, देखो एक चीज सीखने को मिली कि भैया AWM से पंगे लोगे तो आपकी ही दिक्कत होगी, खासकर तब जब आप बेवकूफों की तरह पंगे ले रहे हो, है ना। एक ही जगह पे उसने मुझे पहले भी डैमेज दिया था, उसके बाद भी मैं वहीं से पीक करता हूं तो ठिली जाता हूं। उसके बाद यार जोन में भी भगना होता है, वो बंदा मस्त जोन में बैठा होता है और भाई बढ़िया खेल के दोनों की पेटी बना देते हैं। तो यही है यार, देखो शायद आपको कुछ सीखने को मिला हो, क्योंकि भैया मैं सीख चुका हूँ ज़िंदगी भर के लिए। वैसे मैं मुझे पता है मैं दोबारा ढीठता करूँगा, लेकिन हाँ यार कुछ दिन तक सही रहेगा ये सीन। AWM वाले पे एक जगह से पीक नहीं देना। तो बस भाई लोग यार आज के वीडियो में इतना ही, बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो देखने के लिए। जाते जाते वीडियो पे लाइक पेलना मत भूलना यार, मतलब वो वन we four clutch clutch के लिए पेल के रख दो लाइक के बटन को। और देखो जब भी AWM है सामने वाले बंदे पे, किसी और खिड़की से पीक करो, या दो तीन बंदे आपके अगर टीममेट्स हैं, दो तीन बंदे एक साथ पीक करो ताकि उसे नॉक कर दिया जाए।